मेश राशी मिथुन राशी कारियों को समय पर करने की आदट डाल लीजिए उधार दिया धन आपको वापिस मिल सकता है जरूरत मंद बच्चों की मदद करें केसर चंदन का दान करें शुबरंग है पीला करकराशी रिष्टों में परेशानी हो सकती है सुबह के समय जल्दी उठें किसी को धन उधार बिलकुल ना दें उगते हुए भगवान सूर्य नारायन के दर्शन करें शुबरंग है आस्माई सिंग राशी वो पहार मिलने का योग बना हुआ है अपने बौस से किसी भी बात पर आपका वाद विवाद हो सकता है तो थोड़ा ध्यान रखिए निरने बहुत सोच समझ कर लेने है सफेद वस्तू का दान करना है शुबरंग होगा लाल कन्यराशी परिवार में खुशी का माहुल रहेगा मिहमान के आगमन का योग है रुका धन कुछ समय बाद आपको मिलेगा तो जल्दवाजी बिलकुल ना करियेगा पीली वस्तू का दान करें शुबरंग होगा नारंगी तुला राशी मन की सारी इच्छाएं पूरी होंगी अपने खानपान का ध्यान रखें करियर में बदलाव का योग है जरूरत मंद लोगों को चावल का दान करें शुबरंग होगा नारंगी विरिश्चिक राशी अपने क्रोध पर काबू रखें शाम तक समय आपके अनुकूल है उत्तर दिशा को साफ रखें गुड का दान करना है शुबरंग होगा मरूग दनुराशी नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं समय आपके अनुकूल है शाम तक जरूरी कारिये निप्टा लीजिए मन की इच्छा पूरी होने वाली है जरूरत मंद लोगों को दवा का दान कर दीजिए शुबरंग होगा जमनी मकर राशी दोपेहर के बाद समय अच्छा रहेगा किसी भी जरूरी काम को निप्टा ले तो आपके लिए बेहतर है अपनी बात किसी पर थोपिये नहीं मीठी वस्तू का दान कर दीजिए शुबरंग होगा गुलावी बात करते हैं कुम्ब राशी की अपनी बात किसी से जबरदस्ती बिलकुल ना मनवाएं भाग्य आपका साथ दे रहा है रुके हुए कार्य पूरे होंगे वस्त्रों का दान जरूरतमंद लोगों को करें शुबरंग होगा आसमानी बात करते हैं मीन राशी की जूट का साहरा बिलकुल ना लीजिए वाहन बहुत साथानी से चलाएं किसी की मदद आज आपको जरूर करनी है पक्षियों को दान डालिए शुबरंग होगा गेरुआ